रादे रादे सादना की चिन में आपका स्वागत है तो आज हम फिर से एक और नई रेस्पी लेकर आए हैं जैसे कि खील खील तो हर किसी के घर में तो हर पर आती हैं कितनी भी कम लियाओ फिर भी खील बची जाती है तो बच्चे खाते नहीं है कहते हैं क्या ममी फिकी फिकी सी लग रही है तो आज हम इनको नमकिन खिल बनाएंगे तो आप देखिए मैंने थोड़ी सी खिल लिये हैं और इनको मैंने अच्छे से साप कर लिया है तो देखिए मैंने इन में से बहुत सारा दहन निकला है इनको हम धान बोलते हैं आप क्या बोलते हैं हमें कमेंट में जरूर बता है तो मैंने एक बारी कटी हुई मिर्च काट ली है और मैंने तेल गरम है इसमें थोड़ा सा जीरा डाल लेंगे और कटी हुई बारी हरी मिर्ची डाल लेंगे और कलर के लिए थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे इससे हमारी नमकिन खील और भी अच्छी कलरदार बने तो इसको हम थोड़ी देर के लिए भूंज लेंगे इससे हमारी हल्दी भी भूंज जाए और मिर्ची भी थोड़ी सी फ्राई हो जाए और जो हमारी खील हैं उनको हम डाल देंगे इसमें और इनको हम अच्छे से फ्राई कर देंगे और हमारी खील भी करारी हो जाएं और बहुत चटपटी सी बनके तैयार हो थोड़ी सी देर में तो आप इनको साप करके ही बनाएं खील थोड़ी सी देर में बनके तैयार हो जाती हैं लेकिन आप हमारी तरीके से बनाइने तो आपकी खील बहुती चटपटी सी मज़ेदार बनके तैयार होंगी तो आप हमारी पूरी बीडियो को देखें कभी कभी क्या होता है कि पूरी बीडियो नहीं देखते हैं और जैसे आप बनाते हैं तो आपका अच्छा सा सामायन नहीं बनके तयार होता है और खराबी बनता है इसलिए आप हमारी पूरी बीडियो देखें तब ही बनाए जैसे जैसे हम बना रहे हैं वैसे वैसे ही आप बनाए तो इसमें मैं थोड़ी सी मिर्ची डाल दूँगी जैसे और भी हमारी चटपटी सी बनके तयान हो और थोड़ा सा इसमें नमक डाल दूँगी स्वाधनुसार आप कमिया ज्यादा कर सकते हैं और हम इसको अच्छे से फिर से फिराई कर देंगे और बच्चे तो बच्चे क्या बड़े भी इसको बहुत अच्छे से खुश हो के खाएंगे और बच्चे चुटकियों में ख़दम कर देंगे खाके नी बहुत ही हमारी आज की रेस्पी मज़ेदार सी बनके तैयार हुई है और इसमें हम थोड़ा सा किचिन किंग डाल देंगे इससे और भी इसका टेस्ट दोगुना बढ़के हो जाए और इसको हम अच्छे से फिर से फिराई कर देंगे तो आपको हमारी आज की रेस्पी छोटी सी कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताएं और आपको अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब कर लें हम आपके लिए ऐसे ही हर रोज नई नई रेस्पी लाते रहेंगे आप अपना सपोर्ट बनाए रखें तो फिर से हम इसको चला देंगे जिससे हमारी और भी ज़्यादा करारी हो जाएं अगर आप हमारी वीडियो को यहा तक देख रहे हैं और आपने लाइक नहीं किया है तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें इससे क्या है कि हमारी वीडियो सबसे पहले आपके पास में पहुंचें आप अपनी दूस्तों रिष्टेदारों के साथ सेर करें इससे वो भी इस रैस्पी का आनन्द उठा सकें तो हमारी खील बनके तैयार है मैंने कैस को बंद कर दिया है हम आपको पिलेट में निकाल के दिखाते हैं और इसमें ज्यादा समय नहीं लगा है पांच मिलिट में बनके तैयार है क्या वाद है हमारी नमकीन खील बनके तैयार है आप इनको चाय के साथ दिखा सकते है तो आपको हमारी छोटी सी रैस्पी कैसी लगी अगर अच्छी लगी हो तो एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें तो चलिए इसे के साथ हमारी आज की वीडियो समाप्त होती है आप से मिलेंगे अगली वीडियो में जैसीरी रादे